एथिकल हैकिंग फ्री में सीखने के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारे यूटूब चैनल को और नए वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए क्लिक किजिए बैल आइकन पर हेलो फ्रेंड्स मैंने लाप सबीका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ टेक्चिप यूटूब चैनल में तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में एक ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जो आपको देखने में बिल्कुल बेसिक सा और छोटा लगेगा पर ये बहुत ही महत्पूर् बात करेंगे software checksum के बारे में कि checksum क्या होता है इसका क्या use है ये क्यों जरूरी है और हम कैसे checksum hases जननेट और verify कर सकते हैं दोस्तों आप internet से software files script या टूल डाwnवड करते हैं तो आपने कई बार notice किया हुआ कि एक लंबी सी type string लिखी होती है जिसमें कुछ numbers और letters होते हैं तो एक दम यूनिक होते हैं जैसे हमारे fingerprint एक दूसरे से match नहीं करते ठीक उसी परकार फाइल के वी यूनिक check sum hashes होते हैं जो एक दूसरे से बिलकुल अलग होते हैं यदि फाइल के इंदर थोड़ा सा भी बदलाब किया गया है तो check sum hashes भी change हो जाते हैं कई वार check sum कुछ error की बज़े से भी change हो जाता है जैसे मान लीजिए आप कोई file net से download कर रहे हैं और network problem के चलते file सही transfer नहीं हो पाई या किसी current bus file corrupt हो गई तो original file का भी check sum change हो जाएगा आपने check sum का error कई वार zip file में भी देखा होगा वैसे इसका प्रयोग software और file में error detection के लिए भी किया जाता है check sum hases जिसके मदद से असली और नकली file software tool और script की पहचान की जा सकती है check sum hases भी कई तरह के होते हैं जिसे की md5, sh1, sh256, sh512 तो जब कोई अपना software file, tool या script internet पर डालता है तो वो उसके check sum string भी share करता है आपने कई वार देखा भी होगा तो इसकी जरूरत क्यों परती है तो दूस्तो जैसा कि मैंने आपको अपने एक वीडियो में बताया था कि hacker software के साथ कोई back door malware attach करके लोगों के system को hack कर लेते हैं तो ऐसी condition में ये check sum बड़े काम की चीज है जैसे मान लीजे दूस्तो ये पटी software है किसी hacker ने आपको इसमें virus address करके send किया तो आप run करने से पहले उसका check sum verify करके ये पता लगा सकते हैं कि ये software original है या नहीं या इसके साथ कोई share चार तो नहीं की गई ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ ये पटी software का download page है और सबसे last में आप आएंगे तो यहाँ पर आपको चारो तरह के check sum के हैसेस देखने को मिल जाएंगे तो आप जो भी यहाँ से check करना चाते हैं आप इस पर click करेंगे तो इनके जितनी भी software's, file, tools हैं यहाँ पर सब के check sum हैसेस मिल जाएंगे तो आप इसको यहाँ से verify करा सकते हैं जिनकी मदद से आप असली और नकली software's की पैचान कर सकते हैं जादार sites अपने software और files और tools के check sum हैसेस प्रवाइड कराती हैं तो इन check sum हैसेस को verify करके आप अपने system को hack होने से बचा सकते हैं दोनों ही software काम तो same ही करेंगे पर जिसमें backdoor चुपा हुआ है तो आपके system को नुफसान पहुचा सकता है यदि software file और tool में थोड़ा सब यह बदलाब किया गया है तो उसके check sum हैसेस भी change हो जाएंगे तो यह companies भी अपने software अपडेट होने के बाद check sum को भी update करती हैं आपने कई वार देखा होगा कि आप जब कोई file या virus को virus total पर upload करते हैं चेक करने के लिए तो वो एक message दिता है कि यह file पहले से ही scan की जा चुकी है आप पुराना LSS result देखना चाते हैं तो यह side file के check sum message से ही उनकी पहचान करती है अब भले ही इन file का नाम कोई दूसरा हो मैं आपको दिखाता हूँ मैं यहाँ पर एक file upload करता हूँ यहाँ पर मैंने यह party software वाली file यह upload की और हम इसको ही scan करके देखते हैं और यह देखिए तो यह sides इसी तरह से files को पहचानती हैं उनके check sum hashes के दौरा तो यह check sum hashes कैसे generate होते हैं और हम कैसे check sum hashes को verify कर सकते हैं मैं आपको practically दिखाता हूँ तो सबसे पहले हमें एक check sum tool के जरूरत पड़ेगी आप Google पर search करेंगे तो आपको starting में ही एक tool मिल जाएगा MD5 and SHH check sum utility नाम से काफी छोटा सा tool है जिसकी मदद से आप किसी भी file software, tool या script का check sum generate कर सकते हैं या फिर उसको verify भी कर सकते हैं आप यह software भी use कर सकते हैं पर यह केवल MD5 के लिए ही काम करेगा यह देखिए आपने मेरा यह piloted software वाला वीडियो देखा होगा यदि नहीं देखा तो आप देख लीजिए मैं वो ही file यूज कर रहा हूँ जिसमें मैंने backdoor inject किया था अब मेरे पास दो file है एक original और एक malware से infected तो हम इनके check sum verify करके देखेंगे यह देखिए यह जो पहली file है यह original file है इसका size है 222kv का और जो दूसरी वाली file है यह backdoor से infected है इसका size है 275kv का यह जो software है आप इसको google से download कर सकते हैं अब आप यहाँ पर यह choose कर सकते हैं कि आपको किस किस तरह के check sum message generate करने हैं तो आप इनको यहाँ पर tick कर सकते हैं और आप जिस file का भी check sum message generate करना चाते हैं उसको आप browse करके या सीधे drag and drop कर दीजिए यहाँ पर file के check sum message generate हो जाएंगे यह देखिए यहाँ पर 4 तरह के check sum message generate हो चुके हैं तो यह दि आपने कोई software file tool या script बनाई है तो आप अपने files के लिए इस तरह से check sum generate कर सकते हैं और लोगों के साथ share कर सकते हैं कि यह मेरी original file है किसी दूसरी नकली file को use मैं ना लें तो मैं इस file के md5 check sum message copy paste कर लिता हूं पर हम दूसरी file से इसको verify करा कर देखेंगे यह मैंने यापर paste कर दिया अब मैं दूसरी file के check sum message generate कर लिता हूं यह देखे दूस्तों यहाँ पर सभी check sum message एक completely change हो चुके हैं आप देख सकते हैं मैं आपको देखाता हूं मैंने यासे इसको copy कर लिया और यह backdoor वाली file का मैंने यहाँ पर paste कर दिया आप देख सकते हैं दौनों के check sum बिलकुल different है तो आप इस तरह से original or fake file का पता लगा सकते हैं यदि आपको verify करना है आप इसको इस software के मदब से भी verify कर सकते हैं जैसे मैंने यह original वाली file के check sum को यहाँ से copy किया और यहाँ पर इस has को मैंने यहाँ पर paste कर दिया और मैंने क्लिक किया verify पर और यह देखी दूस्तों यहाँ पर message आ गया has does not match files के बीच में अंतर कर सकते हैं कि कौन सी file fake है कौन सी file original है आप भले ही आपको देखने में नाम से और काम से same लगें पर यह file एक दूसरे से बिलकुल अलग है तो यह file एक दूसरे से अलग है तो उनका काम भी अलग ही होगा तो इस तरह से आप यह पता लगा सकते हैं कि उस file यह software के साथ कोई छेड़ चार तो नहीं की गई तो देखा आपने यह छोटा सा tool आपके कितनी help कर सकता है बले ही यह जानकर यह आपको basic सी लगे पर यह बड़े काम की है इसकी मदद से आप अपने system को hack होने से बचा सकते हैं असली और नकली file, software, tool और script की पहचान कर सकते हैं और hacking का शिकार होने से बच सकते हैं तो दोस्तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा यदि अच्छा लगा तो share जरूर कीजिएगा और यदि आप इस चनल को पहली वार देख रहे हैं तो subscribe कर लीजिए, bell icon के साथ योकि आपको इस चनल पर ethical icon के वारे में वाइट अटेकिक की टेकनिक्स और cyber security से जुड़ी कई महत्पूर जानकरियां मिलती रहती हैं वो भी हिंदी में तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही जल्दी मिलेंगे आप से अगले वीडियो में लेकते रहे टेक चिप धन्यवाद आपका दिन शुब हो